T20 world cup की शुरुआत जल्दी होने वाली है, लेकिन ऐसे में अभी कुछ भी पता नहीं कि इंडिया की प्लेइंग इलेवन क्या होगी, ओपनिंग कौन करेगा, मिडिल ऑर्डर में कौन खेलेगा। सबसे बड़ी जो कंफ्यूजन है वो ये है कि टीम इंडिया की कप्तानी कौन करता हुआ नजर आएगा T20 world cup में, क्योंकि देखा जाए तो rohit sharma का नाम सामने आ रहा है कि rohit sharma हो सकता है t20 world cup की कप्तानी करते हुए नजर आए, लेकिन rohit sharma ने एक साल से टी ट्वेंटी आई सीरीज खेली ही नहीं है, कप्तानी तो दूर की बात है। वहीं जो दूसरी चॉइस थे वो थे हार्दिक पांड्या, कि हार्दिक पांड्या को टी ट्वेंटी आई टीम की कप्तानी सौंपी जाएगी और बीसीसीआई और सिलेक्टर्स की भी पहली चॉइस हार्दिक पांड्या ही थे कि वही टी ट्वेंटी आई वर्ल्ड कप में कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। लेकिन जब से ओडीआई वर्ल्ड कप में हार्दिक पांड्या चोटिल हुए हैं तब से टीम सिलेक्टर्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में आ गए हैं कि आखिर किसे टी ट्वेंटी आई टीम की कमान दी जाए, कौन करेगा टी ट्वेंटी आई वर्ल्ड कप में कप्तानी, बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन है। लेकिन अब ये कंफ्यूजन जो है वो थोड़ी-थोड़ी दूर होती नजर आ रही है, क्योंकि आपको बता दें कि जब ओडीआई वर्ल्ड कप खेला गया उसके तुरंत बाद ही इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच पाँच मैचों की टी ट्वेंटी आई सीरीज खेली गई थी। उसमें suryakumar yadav को कप्तान बनाया गया था। टीम मैनेजमेंट ने suryakumar yadav पर बहुत ज़्यादा भरोसा जताया था, उन्हें कप्तान बनाया गया और उस सीरीज को चार एक से नाम भी किया था इंडिया ने, और suryakumar yadav की कप्तानी की भी बहुत ज़्यादा तारीफ हो रही थी उसमें। लेकिन बहुत लोगों का ये मानना था कि चलिए वो तो इंडिया में कप्तानी करनी थी, इंडिया की पिचेस को अच्छे से जानते हैं suryakumar yadav, कब कहाँ कौन सा डिसीजन लेना है ये सारी चीज़ें उन्हें पता थी। लेकिन अब साउथ अफ्रीका में जाएं और साउथ अफ्रीका में करके दिखाएं कप्तानी तो फिर माने कि हाँ suryakumar yadav अच्छे कप्तान है। लेकिन आपको बता दें साउथ अफ्रीका में भी तीन मैचों की टी ट्वेंटी आई सीरीज खेली गई, पहला मुकाबला रद्द हो गया था, दूसरा मुकाबला हालांकि बॉलिंग हमारी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हुई, बारिश भी हो गई थी, इस वजह से गेंदबाजों की इतनी ज़्यादा हेल्प नहीं मिली, इस वजह से हम हार गए। लेकिन तीसरे मुकाबले में suryakumar yadav ने शतक भी लगाया और कप्तानी भी बहुत अच्छी करी और साउथ अफ्रीका में जाके सीरीज को टाई करवा दी, हारने की नौबत नहीं आई। ऐसे में बहुत लोगों का ये भी मानना है कि suryakumar yadav को t20 world cup की कप्तानी सौंपी जा सकती है, क्योंकि दो सीरीज में suryakumar yadav ने बतौर कप्तान अपने आप को प्रूफ कर दिया है। तो ऐसे में लोगों का मानना है कि अब हो सकता है कि टी ट्वेंटी की टीम से हार्दिक पांड्या और rohit sharma का पत्ता कट जाए, हो सकता है ये दोनों कप्तानी करते हुए अब नजर ना आए, और मे बी ये भी हो सकता है कि परमानेंटली suryakumar yadav को टी ट्वेंटी आई का कप्तान बनाया जाए। लेकिन अब t20 world cup से पहले सिर्फ तीन मैच ही बचे हैं टीम इंडिया के पास, जो कि अफगानिस्तान के खिलाफ तीन मैचों की टी ट्वेंटी आई सीरीज होने वाली है। उस सीरीज में कौन होगा इंडिया का कप्तान, इस पे भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, क्योंकि अगर rohit sharma की वापसी होती है और Virat Kohli की वापसी होती है टी ट्वेंटी आई टीम में, तो फिर हो सकता है कि rohit sharma ही कप्तानी करते हुए नजर आए। वहीं हार्दिक पांड्या की भी खबर आ रही है कि हार्दिक पांड्या भी तब तक फिट हो सकते हैं अफगानिस्तान के साथ जो टी ट्वेंटी आई सीरीज खेली जाएगी उससे पहले। अगर वो फिट होते हैं तो फिर शायद वो करते हुए नजर आए। लेकिन वहीं कुछ लोग का ये भी मानना है कि अब suryakumar yadav ने अपने आप को प्रूफ कर दिया तो आप suryakumar yadav से ही टी ट्वेंटी आई टीम की कप्तानी करवाइए। तो ऐसे में बहुत कंफ्यूजन है कि इन तीनों में से कौन होगा t20 world cup में कप्तान। लेकिन ज़्यादातर खबरें ऐसे ही आ रही कि हो सकता है कि suryakumar yadav को टी वर्ल्ड कप में कप्तानी सौंपी जाए, क्योंकि टी ट्वेंटी I के नंबर वन बल्लेबाज भी हैं। और सबसे बड़ी बात Suryakumar Yadav की परफॉर्मेंस में ये देखी है कि अगर कोई भी कप्तान बनता है तो कप्तानी का प्रेशर उनकी परफॉर्मेंस में झलकता है, चाहे हार्दिक पांड्या हो, चाहे Rohit Sharma हो, चाहे कोई भी हो। लेकिन Suryakumar Yadav की परफॉर्मेंस में कप्तानी का प्रेशर दिखा ही नहीं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जब खेले थे तो भी बहुत अच्छी पारी खेले थे और अभी साउथ अफ्रीका के खिलाफ प्लेयर ऑफ द सीरीज थे और बतौर कप्तान प्लेयर ऑफ द सीरीज का अवार्ड लेकर गए। इससे अच्छी बात कुछ हो ही नहीं सकती है। तो सबको यही लग रहा है कि टी ट्वेंटी world cup में हो सकता है Suryakumar Yadav को बीसीसीआई उन पर भरोसा जताए और उन्हें कप्तानी सौंप दी जाए। आपको कैसी लगी वीडियो और आप क्या चाहते हैं कि Suryakumar Yadav ही T twenty world cup की कप्तानी करें? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें।